दोस्तो आज हम जा रहे हैं कालका टूस हिमला हेमालियन क्विन ट्रोय ट्रेन से और आज अपने इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कालका रिल्वे स्टेशन चंडिगर से किस पर गर पोस सकते हैं साथ ही इस रूट से जुड़ी संपुर्ण जानकारिया भी आपक आपको कालका के लिए बस मिल जाएगी अगर आप ओटो से जाना चाते हैं तो आपको हाउसिंग बोड लाइट से ही कालका का ओटो मिल जाएगा या फिर आपको पिंजोर तक का ओटो मिल जाएगा जो भी ओटो आपको मिल जाए आप कालका पोस सकते हैं और कालका रिल्वे है हिमालियन कुईन टोय ट्रेंज से जो की ग्यारा पच्पन पर कालका रेलवे स्टेजन से निकल पड़ती है और यह जो रूट है काफी शांदार रहता है हम दोस्तों सेप्टमबर के महीने में ही कालका से शिमला गए थे और आप देख सकते हैं पूरे रास्ते हमें बारिज देखने को मिली और पहाज पूरे के पूरे ग्रीन हो रखे थे जिससे यह सफर काफी शांदर रहा अगर आप कालका शिमला रेलवे ट्रेक की हिस्ट्री की बात करेंगे तो इसकी हिस्ट्री भी काफी शांदार है बितिश शाषन की ग्रिसिम कालिन रास्धानी शिमला को felices से जोडने के लिए 1896 में दिल्ली अमबाला कमपनी को इस रेलमार्क के निर्माण की जिम्मेदारी सोपी गई थी समुंदर तल से 656 मीटर के उचाय पर इस्थित कालका रेलवे स्टेशन को छोड़ने के बाद ट्रिन सिवाली की पाड़ियों के गमावधार रास्ते से गुज तक रेल यातायात जारी है कालका शिमला रेल मार्क में 103 सुरंगे 869 पुल बने हुए हैं इस मार्क पर 919 घुमाव आते हैं जिनमें से सबसे तीखे मोड़ पर ट्रेंट 48 डिगरी के कोण पर घुमती है वर्ष 1903 में अंग्रेजों द्वारा कालका शिमला रेल सेक्षन बना अंधाम से सतावदे समारो भी मनाया था जिसमें पुर्व रेल मंत्री निदेश कुमार ने भी हिस्सा लिया था इस अफसर पर निदेश कुमार ने इस रेल ट्रेक को हैरिटेस का दर्जा दिलाने के लिए मामला युनेस्को में उठाने की घुशन की थी युनेस्को के दल जो आपने आपे अनुका है युनेसको ने इस रेल पत के इतिहासिक महत्व को समझते हुए बरुसत दिलाया था कि इसे विश्व धरोहर में सामिल करने के लिए वह पूरा प्रियास करेंगे अंतेत्य चोबिस जुलाइब 2008 को इसे विश्व धरोहर गुशित किया गया था साट के दशक में चलने वाले भाप के इंजन ने इस स्टेशन की धरोहर को बरखरा रखा है और यह आज भी शिमला और कैतलिक हाट के बीच चल रहा है इस सेक्शन पर 103 सुरंगों के कारण शिमला में आकरी सुरंग को 103 नंबर सुरंग का नाम दिया गया है दोस्तो फाइनली हम शिमला रेलवे स्टेशन पहुच गए हैं और अब हम ट्रेन से भार निकल रहे हैं आप देख सकते हैं शिमला रेलवे स्टेशन से आपको शिमला की वादियों के काफी शांदर नजारे दिखाई देते हैं साथ ही दोस्तो यहां से आप जाकू इस्तिद हनुमान जी की 108 फिट की परतिमा को भी देख सकते हैं और यह है शिमला रेलवे स्टेशन जो की रात को काफी खुबसुरत दिखाई देता है साथ ही यहां से आपको शिमला की वादियो के इतने हसिन नजारे दिखाई देते हैं जिनको देखकर आपको सच में काफ़ी अच्छा लगने वाला है इस तरह दोस्तों सिमला पोचने के बाद काफ़ी अच्छा लग रहा है लेकिन थोड़ी ठंड भी है अगर आप शिमला कभी आते हैं जैकट जुकट जुरू लेके आना बीना जैकट के काम नहीं चलेगा